Hello everyone, my name is Vaibhav Shivhare और UPPCS utkarsh में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि UPPCS prelims exam की डेट अब पोस्टपोन्ड हो चुकी है। जो एग्जाम 17 मार्च को होने वाला था वो अब कुछ तथाकथित कारणों की वजह से इस एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया है और आयोग ने कहा है कि संभवतः ये एग्जाम जुलाई के महीने में होने की संभावना बताई जा रही है कि जुलाई के महीने में शायद एग्जाम हो जाए, लेकिन अभी भी डेट डिक्लेयर नहीं है कि ये एग्जाम जुलाई में कब होगा। तो जुलाई में जब भी डेट आएगी इस एग्जाम की, आप सब लोगों को सूचना मिली जाएगी। लेकिन अब मुद्दे की बात यह है कि इस दौरान हम लोगों को करना क्या चाहिए, क्योंकि आज हम अगर बात करें तो 21 मार्च है, ठीक, और 21 मार्च से लेकर अगर हम बात करें तो मार्च के कुछ लगभग आपके पास 9 दिन है, ठीक है, अप्रैल मई और जून, तो ऑलमोस्ट आपके पास 100 डे, अप्रैल मई जून को अगर मिला लें तो ऑलमोस्ट आपके पास 100 दिनों का समय है, 100 डेज का टाइम है, क्योंकि जुलाई में कभी भी यह परीक्षा हो सकती है। तो अभी हमारे पास 100 दिनों का समय है। तो इन 100 दिनों में हमें ऐसी क्या रणनीति अपनानी चाहिए कि क्या केवल और केवल प्री पर फोकस करना चाहिए या प्री के साथ साथ मेंस को भी साथ में लेके चलने की आवश्यकता है। क्या करना चाहिए इन आगामी 100 डेज में? चूंकि मुझे ऐसा लगता है कि जैसे जो सिंसियर एस्पिरेंट हैं, जो सिंसियरिटी के साथ तैयारी कर रहे हैं इस एग्जाम की, तो एग्जाम तो पोस्टपोन अभी हुआ है, मतलब अगर हम कहें तो मार्च के पहले सप्ताह में, ठीक है, और मार्च के पहले सप्ताह में एग्जाम पोस्टपोन हुआ जब वो RO ARO का पेपर लीक होने की घटना सामने आई और RO ARO का पेपर भी पोस्टपोन हुआ, तो उसी समय से यह भी शुरू हो गया कि भाई पीसीएस प्रीलिम्स भी अब पोस्टपोन होगा। हो गया पीसीएस प्रीलिम्स पोस्टपोन। लेकिन उसके पहले तक आप जनवरी फरवरी 2 महीने और मार्च के भी कुछ दिनों का अगर मिला लें हम, तो इस दौरान भी आप ऑलरेडी पीसीएस प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे थे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, जब मैं ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता हूं तो मैं देखता हूं कि दिसंबर के बाद से, मैं देख रहा था कि दिसंबर के बाद से बच्चों ने मेंस के लिए पढ़ना छोड़ दिया था। They were only preparing for prelims. At their end they were right, अपनी जगह पर वो ठीक भी थे। तो उधर भी 2 महीने आपने प्रीलिम्स की तैयारी कर ली और अब फिर आपको समय मिल गया अच्छा खासा, चूंकि अब एग्जाम तो जुलाई में होने वाला है, मई जून आपके पास, अप्रैल मई जून 3 महीने का पूरा समय बाकी है। तो मेरा ऐसा मानना है कि अब इन जो 100 दिन का समय मिल रहा है आपको, अगर हम बात करें कि पूरा का पूरा आपको अप्रैल का समय मिल रहा है, मई है और जून है, 3 महीने का समय है आपके पास। तो इन 3 महीनों में बेसिकली क्या करना चाहिए आपको, ये अगर हम माने ऑन एन एवरेज कि आपके पास 100 डेज का टाइम है, तो 100 डेज में आपके पास एक तो सबसे पहला महीना है अप्रैल का, ठीक, मई और जून, मार्च के कुछ दिनों को कंसीडर नहीं कर रहा, क्योंकि अभी होली का फेस्टिवल आने वाला है और इस दौरान आप थोड़ा सा फेस्टिवल्स में एंगेज हो जाएंगे, तो हो सकता है कि आपके 4-5 दिन आप ना पढ़ाई करें या कम पढ़ाई करें। तो मैं अप्रैल, मई, जून इन 3 महीनों को लेकर चल रहा हूं, ठीक। क्योंकि जुलाई में एग्जाम कब होगा उसकी डेट हमें नहीं पता, लेकिन संभवतः पहले या दूसरे सप्ताह में एग्जाम हो जाना चाहिए, बहुत ज्यादा डिले नहीं होगा। तो मोटा मोटा मान के चलें, और अगर मार्च के भी हम 10 दिनों को अगर यहाँ पर कंसिडर कर लेते हैं, मार्च के 10 डेज को अगर हम कंसिडर कर लेते हैं, तो हमारे पास ऑन एन एवरेज 100 दिन का समय है, ठीक। अब इन 100 दिनों में हमें क्या करना चाहिए? क्या दो चीजें देखो यहां पर, क्या केवल इन 100 दिनों में केवल प्री पर फोकस करना चाहिए, केवल प्री पर फोकस करना चाहिए, या प्री या इसके साथ प्री प्लस मेंस या प्री प्लस मेंस दोनों को साथ में लेकर चलना चाहिए, या कुछ दिनों के लिए सिर्फ और सिर्फ अब वापस मेंस पर फोकस करना चाहिए। तो तीन विकल्प हैं हमारे पास। पहले वाले विकल्प को मैं तो बिल्कुल क्रॉस करूंगा कि पहले वाले विकल्प पर तो मत जाइए आप, कि इस दौरान अब आप केवल प्री पर फोकस मत करिए। आपके पास दो विकल्प हैं, अब आपके पास दो विकल्प बचते हैं, है ना। आप प्री प्लस मेंस दोनों को साथ में लेके चलिए, या फिर केवल मेंस को साथ में लेके चलना है। क्या करना है इस पर हम चर्चा करेंगे अभी। मेरा ऐसा मानना है कि जो ऑप्शन नंबर 2 है ये ज्यादा बेटर ऑप्शन है, है ना। ऑप्शन नंबर 2 ज्यादा बेटर ऑप्शन है। लेकिन जिनको लगता है कि प्री की तैयारी लगभग उनके ठीक ठाक हो चुकी है, तो मैं उनको ये भी कहूंगा, जिनको लगता है कि प्री को लेकर वो श्योर हैं, है ना, कि यार प्री में मॉक टेस्ट जब दे रहे थे तो 90 प्लस अगर स्कोर कर रहे थे आप, प्री जब आप दे रहे थे और 90 प्लस आप जब स्कोर कर रहे थे, आपका स्कोर 90 प्लस हो रहा था और आपको लग रहा है कि प्रीलिम्स की तैयारी हमारी ठीक ठाक है, तो ऐसे बच्चों के लिए मैं बोलूंगा कि उनको, ऐसे बच्चों को क्या करना चाहिए, अप्रैल और मई ये 2 महीने हैं, अप्रैल और मई इन 2 महीने में आपको अच्छे से मेंस पर फोकस करना चाहिए, मेंस पर फोकस करना चाहिए। और मेंस पर फोकस करने की जब मैं बात करता हूं तो इसका मतलब मैं कहता हूं कि आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस ठीक तरीके से करना चाहिए, ठीक। उत्तर लेखन अभ्यास आपका बहुत शानदार और करने का प्रयास करें, उत्तर लेखन अभ्यास करें इस दौरान, ठीक। क्योंकि यही उत्तर लेखन अभ्यास आपकी मुख्य परीक्षा की तैयारी को बेहतर बनाएगा। क्योंकि अगर मान लीजिए जुलाई में प्रीलिम्स होता भी है तो जुलाई के बाद आपको मेंस देने का समय के लिए आपके पास उस समय भी 2.5 से 3 महीने का समय होगा। क्योंकि जब अभी 17 मार्च को प्रीलिम्स हो रहा था तो मेंस एग्जाम जो प्रपोज्ड था वो जुलाई में था, तो इसका मतलब ये हुआ अप्रैल मई जून, वहां पर भी 3 महीने मिल रहे थे। और अगर आप जुलाई में प्रीलिम्स होता है तो आप मान के चलिए सितंबर अक्टूबर नवंबर, तो हार्डली नवंबर में दिवाली के पहले या दिवाली के ठीक बाद आपकी मुख्य परीक्षा भी हो जाएगी। तो उसके बाद भी जुलाई के बाद भी आपको मेंस के लिए बहुत ज्यादा समय नहीं मिलेगा। तो मैं ऐसा मानता हूं कि ये एग्जाम जो पोस्टपोन हुआ है ये स्टूडेंट्स के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। मतलब जिन लोगों का ये पहला अटेम्प्ट था और उनको लग रहा था कि यार हमारा मेंस अभी ठीक से तैयार नहीं हुआ है और प्रीलिम्स वापस आ गया है, उनको एक अच्छा मौका मिल गया है कि वो अभी इस दौरान 1-2 महीने में अप्रैल और मई, खासकर अप्रैल और मई के महीने में फोकस करें मेंस एग्जाम पर और उसमें आंसर राइटिंग, उत्तर लेखन अभ्यास रेगुलर करें। इसका एडवांटेज आपको ये मिलेगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का एडवांटेज ये मिलेगा कि आपका जो मेंस वाला सेगमेंट है ये ठीक तरीके से प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद फिर आपके पास लास्ट मंथ बचेगा जून का। लेकिन याद रखिएगा ये स्ट्रैटेजी मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूं जिनको लग रहा है कि प्रीलिम्स ठीक ठाक उनका तैयार है और 90 प्लस 17 मार्च के पहले जितने भी आपने मॉक टेस्ट दिए हैं और उन मॉक टेस्ट में आपको लग रहा था कि आप 90 प्लस स्कोर कर रहे हैं, तो इसका मतलब आपका प्रीलिम्स ठीक ठाक तरीके से तैयार है। तो अभी आपको अप्रैल और मई के महीने में उत्तर लेखन अभ्यास पर फोकस करना चाहिए, मेंस आंसर राइटिंग पर फोकस करना चाहिए। और अगर आप मेंस आंसर राइटिंग पर फोकस करोगे, मेंस आंसर राइटिंग पर फोकस करोगे तो आप एक ऐसा शेड्यूल बना लीजिए, अपना एक टाइम टेबल बना लीजिए और उस टाइम टेबल को फॉलो करिए, उस टाइम टेबल को फॉलो करिए और आप सब्जेक्ट को डिवाइड कर दीजिए कि कौन कौन से सब्जेक्ट का इसमें विभाजन कर दीजिए कि आने वाले 60 दिनों में, 60 डेज में आपको कैसे काम करना है, आने वाले 60 डेज में आपको कैसे काम करना है। क्योंकि इन 60 डेज में आप सब्जेक्ट डिवाइड कर दीजिए कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट की आंसर राइटिंग करना है, आपको ज्योग्राफी करना है या आपको पॉलिटी करना है, हिस्ट्री करना है, या फिर आपको लगता है कि यार आपका पेपर 5 एंड 6 ठीक प्रकार से तैयार नहीं था, आपको लगता है कि आपका पेपर 5 एंड 6 ठीक से तैयार नहीं था यूपी स्पेशल, तो मेरा ऐसा सजेशन है अगर आपको लग रहा है कि यार हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमी आपका तैयार है, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी इकोनॉमी तैयार है, तो क्यों ना आपको फिर यूपी स्पेशल पर फोकस करना चाहिए जो नया सेगमेंट ऐड हुआ है। अगर आपके इस सेगमेंट के नोट्स नहीं तैयार हैं तो इन 60 दिनों में आप इनका आंसर, इनका रिवीजन करने के साथ साथ इसके नोट्स को भी प्रिपेयर कर लीजिए, ताकि अचानक से जब प्रीलिम्स होगा तो उसके बाद आपको 5-6 का बर्डन नहीं रह जाएगा बहुत ज्यादा। क्योंकि इस 5-6 पेपर को हम लाइटली नहीं ले सकते, 400 मार्क्स का वेटेज है इसका, 400 नंबर का इस पेपर का वेटेज है और 400 नंबर को संभालना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, पेपर और 5-6 को। तो आप ये करिए कि अगर आपको लग रहा है कि आपका प्रीलिम्स ठीक ठाक तरीके से तैयार है तो आने वाले 90 डेज में आप 60 डेज का टाइम निकालिए मेंस के लिए, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करिए, सब्जेक्ट का विभाजन कर दिए, डिवीजन कर दिए, कुछ समय हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी या साइंस एंड टेक या एथिक्स, है ना। एथिक्स भी अगर आपको लग रहा है कि यार मेरा ठीक से एथिक्स नहीं तैयार हुआ है, जैसे कई बच्चा क्या होता है कि साल भर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी तो पढ़ा, लेकिन एथिक्स को कई लोगों ने इग्नोर कर रखा होगा। तो जिनको लग रहा है कि यार मेरा एथिक्स और पेपर 5-6 तैयार नहीं था, तो सीक्वेंशियली देखिए अगर जिसका पेपर 4, 5, 6 तैयार नहीं है तो मैं उन बच्चों को यह सजेस्ट करूंगा कि पेपर 4, 5 और 6 इन 2 महीनों में तैयार कर लो आप। भाई हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी तो आप पढ़ ही रहे हो ना, क्योंकि आपने प्रीलिम्स के लिए भी पढ़ा है। तो आने वाले जो 50-60 डेज तक, 50-60, ज्यादा दिन नहीं, आने वाले 50 से 60 दिन, 50 से 60 दिन आप केवल और केवल किस पर फोकस कर लो, पेपर 4, 5, 6 पर फोकस कर लो। 100 डेज का टाइम है आपके पास, अभी मैंने आपको बताया 100 दिन का समय है। और 100 दिन के समय में जिन लोगों को लग रहा है यार मैंने प्रीलिम्स की तैयारी पर्याप्त कर ली है, 17 मार्च को चूंकि ध्यान में रखकर मैं प्रीलिम्स की तैयारी कर रहा था, ऐसे बच्चों को अब प्रीलिम्स पर बहुत ज्यादा फोकस फिलहाल नहीं करके आने वाले अपकमिंग 45 to 50 days, 45 to 50 days उन लोगों को पेपर 4, 5, 6 पर काम करना चाहिए। क्योंकि अगर आपने पेपर 4, 5, 6 पर काम कर लिया तो एक बहुत बड़ा आपका यहां पर चंक ऑफ सिलेबस क्लियर हो जाएगा। तो जैसे ही आप जुलाई के बाद प्रीलिम्स देके निकलोगे और मेंस की तैयारी में भिड़ोगे तो आपके ऊपर एक बर्डन नहीं रहेगा पेपर 4, 5, 6 का। क्योंकि जितने भी बच्चों से मिल रहा हूं मैं, जिन्होंने तैयारी शुरू करी है, जिनको 1-1.5 साल ही हुआ है या 2 साल हुआ है तैयारी शुरू करते हुए, उन सबके सामने यही प्रॉब्लम आ रही है पेपर 4, 5, 6 की। सो my suggestion is कि अभी आप लोगों को आने वाले 50 दिनों में पेपर 4, 5, 6 पर फोकस करना चाहिए। इसको अच्छे से इसके नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए और नोट्स प्रिपेयर करने के साथ साथ आप इसकी आंसर राइटिंग भी कर लीजिए, उत्तर लेखन अभ्यास पर भी फोकस कर लीजिए। ठीक, अब ये हो गया। ऐसा करते करते आप आ जाओगे, मान के चलो कि लगभग लगभग आपने 20 जून तक ये काम किया। ठीक, ये सब काम आपने 20 जून तक किया। अब 20 जून तक अगर आपने ये काम कर लिया तो मैंने एक तो ये ऑप्शन बताया, ठीक, 20 जून तक आप काम, उसके बाद फिर आप प्रीलिम्स में वापस लग जाइए, समझ रहे ना। या आप मान लीजिए 20 जून 20 मई तक मान लीजिए आपने ये काम किया, अप्रैल के 30 दिन और मई के 20 दिन, 30 और 20 50 दिन तक आपने ये काम किया। मतलब इस काम को आपको, आप इसकी डेडलाइन सेट कर लो कि आपको ये पूरा का पूरा काम, आपको ये पूरा का पूरा काम 20 मई 2024 तक निपटाना है। ये डेडलाइन सेट कर लो आप कि 20 मई 2024 तक आपको ये टाइमलाइन है, 20 मई 2024 तक आपको ये पोर्शन खत्म करना है, खासकर ये वाला पेपर 4, 5 एंड 6, एथिक्स और यूपी स्पेशल, इसको कर लीजिए। अब उसके बाद 20 मई के बाद से लेके मई के 10 दिन बचे, जून के आपके पास 30 दिन बचे, 30 और 10 40 दिन ये बचे, ठीक। और हो सकता है जुलाई के आपको कुछ 8-10 दिन मिल जाए, तो 40 और लगभग आपके पास बचेंगे, 50 दिन का समय बचेगा। और मेरा ऐसा कहना है कि आने वाले 50 दिन, आने वाले जो 50 दिन होंगे वो प्री के लिए मोर देन सफिशिएंट होंगे। समझ में आ रही बात क्या है? तो आने वाले, तो सबसे बेटर ऑप्शन ये है कि अभी आप लोग मेंस पर फोकस करें। कब तक? 20 मई तक तो मेंस पर फोकस करें, ठीक है ना। और 20 मई के बाद, 20 मई के बाद आप चाहो तो प्री प्लस मेंस को भी ले सकते हो, या फिर केवल और केवल, या फिर केवल और केवल 20 मई से लेके मैं कहता हूं 5 जुलाई तक, 20 मई से लेके 5 जुलाई तक आप प्री पर फोकस करिए। इतना अगर आप कर लेते हैं तो आने वाले एग्जाम में आप बहुत अच्छा कर लेंगे, ना ही केवल दोस्तों प्रीलिम्स में, बल्कि प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस में भी आप बहुत अच्छा कर लोगे।
सो मेरी ये सजेशन है, मेरे द्वारा ये मैंने इस पर सोचा कि विचार किया कि बच्चों को क्या सही रणनीति बतानी चाहिए, तो मेरे अनुमान के मुताबिक ये एकदम सही रणनीति होगी। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि 100 डेज़ का आपके पास समय है, 100 डेज़ का समय है, और इन 100 डेज़ को मैंने डिवाइड कर रखा है कि आप इन 100 डेज़ को ऐसा कर लीजिए, वही फिर से लिख देता हूँ एक बार, इन 100 डेज़ को आप इधर 50 और इधर 50 डेज़ में आप डिवाइड कर दीजिए। यानी इन 50 डेज़ में आप, मैं लेता हूं कि चलो 25, आज 21 मार्च है, 21 मार्च से 20, 21 मार्च से 20 मई तक, है ना, 50 दिन फिर भी लिखें क्योंकि होली में कुछ दिन निकल जाएंगे आप लोगों के, तो 21 मार्च से 20 मई तक आप फोकस करिए मेंस पे। मेंस में भी GS 4, GS 5 and GS 6, तीन सब्जेक्ट पर इधर फोकस करिए। रिमेनिंग जो 50 डेज होंगे, यानी आपके पास अब 21 मई से, मैं कहता हूं 5 जुलाई, 21 मई से 5 जुलाई, ठीक, मई के 10 दिन हुए, जून के 30 दिन हुए 40, और लगभग लगभग 5 दिन जुलाई के 45 दिन। तो इन 45 से 50 दिनों में, इन 45 से 50 दिनों में आप फिर फोकस करेंगे किस पर? प्री पर फोकस करेंगे, जहां पर आप एमसीक्यू का अभ्यास निरंतर करेंगे और बार बार उसका क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, ठीक है। और ज्यादा से ज्यादा आप मॉक टेस्ट पेपर भी सॉल्व करेंगे। इस दौरान आप क्या करेंगे, GS 4, 5, 6 के लिए एक तो अपने नोट्स तैयार करेंगे, नोट्स तैयार करेंगे, और साथ ही साथ नोट्स तैयार करने के साथ साथ आप उत्तर लेखन अभ्यास, उत्तर लेखन अभ्यास, इन दो पहलुओं पर आप फोकस करेंगे। यही एकदम सही स्ट्रैटेजी है। इसी स्ट्रैटेजी पर आप, मुझे लग रहा है, काम करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी प्री और मेंस दोनों की हो जाएगी। दोस्तों इसके अलावा उत्कर्ष सिविल सर्विसेज इस समय आप लोगों के लिए लेके आया है होली हंगामा ऑफर। और दोस्तों इस होली हंगामा ऑफर में आपको, इस होली हंगामा ऑफर में अगर आप UPPCS, RO, ARO जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो होली हंगामा ऑफर में आपको उत्कर्ष एप्लीकेशन पर सभी कोर्सेज पर 90% तक का डिस्काउंट मिलेगा। और दोस्तों केवल 90% तक का डिस्काउंट ही नहीं, 90% तक के डिस्काउंट के अलावा, 90% डिस्काउंट के अलावा आपको 3 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी, 3 महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। तो उत्कर्ष एप्लीकेशन में बुकशाला के प्रिंटेड नोट्स और बुक्स भी भारी डिस्काउंट पर उपलब्ध है, इसका भी आप लाभ उठा सकते हैं। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, अगर आप इस ऑफर का, होली हंगामा ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं तो दोस्तों होली हंगामा ऑफर का लाभ केवल और केवल आप 28 मार्च तक ले सकते हैं, क्योंकि 28 मार्च 28 मार्च इस ऑफर का आखिरी दिन होगा और आज से दोस्तों ये ऑफर शुरू हो चुका है। आज है 21 मार्च और आज से ये ऑफर शुरू हो चुका है। 21 मार्च से लेके 28 मार्च तक ऑफर है। इस समय आप जैसे UPPCS Prelims के लिए अगर आप एनरोल करना चाहते हैं, UPPCS Prelims और RO ARO batch के लिए अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो उस बैच में भी आप एनरोल कर सकते हैं। लाइव फ्रॉम क्लासरूम बैच की फीस, उसकी फीस लगभग केवल 3000 रुपए के आसपास है। तो आप UPPCS Prelims batch में भी एडमिशन ले सकते हैं, जिसमें UPPCS Prelims और RO ARO दोनों की तैयारी कराई जा रही है। जो बैच ऑलरेडी शुरू हो चुका है प्रयागराज ब्रांच में, ऑफलाइन बैच शुरू हो चुका है। ऑफलाइन लेना चाहें तो बहुत ही अच्छा, लेकिन अगर ऑनलाइन लेना चाहते हैं, आप इस सेल का लाभ उठाना चाहते हैं तो उस बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं। उस बैच में मैं physical geography of the world से उस बैच में मैंने शुरुआत करी है। आइए और अपना एक्सपीरियंस बेहतर बनाइए और अपनी तैयारी को शानदार और बेहतर बना सकते हैं। तो होली हंगामा ऑफर का लाभ उठाइए, ठीक है, और अपनी तैयारी को एक नई दिशा प्रदान करिए। पूरा का पूरा जो मैंने आपको डिटेल स्ट्रैटेजी बताया है, इस स्ट्रैटेजी पर आप स्टिक रहेंगे तो निश्चित रूप से आपको आगामी दिनों में लाभ जरूर देखने को मिलेगा। इसी के साथ इस क्लास को मैं करता हूं यहां पर समाप्त। फिर एक और दूसरे वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।